हेलो डिफेंस लवर्स, जय Hind and welcome back to Standup Classes. तो कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों समय हो चुका है हमारे Current Affairs के स्पेशल क्लास का, और जो हमारा आज का क्लास है ये स्पेशल क्लास का पार्ट एट है। तो चलिए फटाफट आज के भी जो है Current Affairs के क्वेश्चंस देख लेते हैं। कुछ बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर के आया हूँ जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, एयरफोर्स और नेवी के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास को, बने रहेगा हमारे साथ में इस क्लास के अंत तक, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। हाँ जी भाई, अब क्वेश्चंस देखने से पहले मैं आप सभी लोगों को एक चीज़ और कंफर्म कर दूं कि ये जो हमारा Current Affairs का क्लास है ये हमारा लास्ट क्लास है। अब इसके बाद Current Affairs की कोई भी क्लास नहीं आएगी, क्योंकि पिछले चार से पाँच महीने के जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस थे वो सब मैंने चूज करा के आपको करा दिया है। बाकी मैंने आप सभी से याद होगा एक चीज़ कहा था कि चौबीस पच्चीस अक्टूबर तक मैं आप सभी को Current Affairs की किताब प्रोवाइड करा दूंगा, जिसमें पिछले लास्ट सिक्स मंथ के सारे Current Affairs के क्वेश्चंस होंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। तो किताब लगभग तैयार हो चुकी है, चौबीस पच्चीस तक मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। किताब का कुछ कॉस्ट है, आप पेमेंट करके किताब ले लीजिएगा, वहाँ से आपकी तैयारी बेहतर हो जाएगी। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन दिया गया है वो है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसानों के उन्नयन के लिए किसान कल्याण कोष बोर्ड स्थापित करने का फैसला किया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आ सकता है, तो याद जरूर कर लीजिएगा। क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसानों के उन्नयन के लिए किसान कल्याण कोष बोर्ड स्थापित करने का फैसला किया है। तो ये फैसला किस राज्य सरकार द्वारा किया गया है? केरल राज्य सरकार द्वारा, ठीक है। और क्या फैसला है? किसानों के उन्नयन के लिए, ठीक है। क्या किया जाएगा? किसान कल्याण कोष बोर्ड स्थापित किया जाएगा, ठीक है। कहाँ पे? केरल में, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत को कितने साल के लिए फिर से अंतर्राष्ट्रीय सौर्य गठबंधन का अध्यक्ष चुन लिया गया है? तो भारत को जो है कितने साल के लिए फिर से अंतर्राष्ट्रीय सौर्य गठबंधन का अध्यक्ष चुन लिया गया है? कितने साल के लिए? टोटल दो साल के लिए, ठीक है। याद कर लीजिएगा, बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं स्टूडेंट्स के अनअकैडमी के प्लस कोर्सेज में जो है एयरफोर्स की बेहतर तैयारी के लिए नए प्रैक्टिस सेट कोर्सेज शुरू किए गए हैं, जहाँ पे आपको टॉप एजुकेटर्स डेली जो है नए नए प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं एयरफोर्स का। तो आप भी प्लस कोर्सेज का सब्सक्रिप्शन लेके अपनी तैयारी को बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। तो यदि आप अफोर्ड कर सकते हैं तो ज़रूर लीजिए। वीडियो को लास्ट में मैं आपको बता दूंगा सब्सक्रिप्शन कैसे लेना है और कितनी छूट मिलेगी, कितने का सब्सक्रिप्शन मिलेगा प्लस कोर्स का अनअकैडमी का। तो चलिए लास्ट में उसको बता दूंगा, बाकी हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को हाल ही में किसका अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? देखिए बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो पूछ रहा है जो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया हैं उनको हाल ही में जो है एक और नया जो है कार्य दिया गया है, अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। तो वो किस चीज़ का दिया गया है? ऑप्शन नंबर ए रोजगार एवं श्रम विभाग का, ऑप्शन नंबर बी खेल विभाग, ऑप्शन नंबर सी अंतरिक्ष विभाग और ऑप्शन नंबर डी स्वास्थ्य विभाग। तो कौन सा विभाग दिया गया है फिर से? तो वो दिया गया है रोजगार एवं श्रम विभाग, ठीक है। अतिरिक्त प्रभार किसका दिया गया है? रोजगार एवं श्रम विभाग का। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट है, याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश को financial action task force F A T की ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हाल ही में किस देश को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है, किस देश को जरा बताइएगा? वो है आपका पाकिस्तान, ठीक है, याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन क्या है एक बार फिर से देख लीजिए। हाल ही में किस देश को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है? पाकिस्तान को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हाल ही में भारतीय फुटबॉल टीम के किस पूर्व कप्तान का जो है उनचास वर्ष की उम्र में निधन हो गया? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आ सकता है। तो हाल ही में भारतीय फुटबॉल टीम के किस पूर्व कप्तान का उनचास वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? किनका? कार्ल्टन चैपमैन का, ठीक है, याद कर लीजिएगा। क्या नाम है? कार्ल्टन चैपमैन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारतीय मूल के विख्यात शिक्षाविद श्रीकांत दातार को किस स्कूल का डीन नामित किया गया है? तो भारतीय मूल के विख्यात शिक्षाविद श्रीकांत दातार को किस स्कूल का जो है डीन नामित किया गया है? किस स्कूल का? तो वह आपका हार्वर्ड बिजनेस स्कूल का, ठीक है, याद कर लीजिएगा, बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, विश्व बैंक ने चालू वित्त वर्ष में सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में निम्न में से कितने प्रतिशत गिरावट का पूर्वानुमान लगाया? देखिए बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो विश्व बैंक ने चालू वित्त वर्ष, ठीक है, चालू वित्त वर्ष में सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में निम्न में से कितने प्रतिशत का गिरावट का जो है पूर्वानुमान लगाया है? कितने प्रतिशत का? टोटल जो है 9.6 प्रतिशत का जो है गिरावट का अनुमान लगाया गया है, ठीक है। अभी जो चालू वित्त वर्ष आपका चल रहा है इसमें जो है आपका जो जीडीपी है ना, इसमें गिरावट का जो है पूर्वानुमान लगाया गया है विश्व बैंक द्वारा। कितने प्रतिशत का? 9.6 प्रतिशत का, याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, दूरसंचार नियामक प्राधिकरण, ठीक है, ने अगले कितने साल के लिए पीडी वाघेला को अपना चेयरमैन चुना है? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो दूर दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ने अगले कितने साल के लिए पीडी वाघेला को अपना चेयरमैन चुना है? कितने साल के लिए? टोटल जो है तीन साल के लिए। कितने साल के लिए? तीन साल के लिए। तो उसके अकॉर्डिंग हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, गृह मंत्रालय ने हाल ही में राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए की तीन अतिरिक्त शाखाओं को इम्फाल, चेन्नई और किस शहर में स्थापित करने को मंजूरी दे दी है? देखिए बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो गृह मंत्रालय ने हाल ही में जो राष्ट्रीय जांच एजेंसी है ना, ठीक है, जिसको हम लोग एनआईए बोलते हैं, उसकी तीन अतिरिक्त शाखाओं को जो है मंजूरी दी गई है स्थापित करने के लिए। सबसे पहला तो इम्फाल शहर में, दूसरा चेन्नई में और तीसरा किस शहर में? तीसरा कहाँ पे? तो तीसरा आपका रांची में, ठीक है। तो ये तीन अतिरिक्त शाखाएं कहाँ कहाँ पे जो है स्थापित की जाएंगी? इम्फाल, चेन्नई और रांची। किसकी? एनआईए की, ठीक है, जो राष्ट्रीय जांच एजेंसी है इंडिया की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य के दूरस्थ क्षेत्रों में बच्चों तक शिक्षा पहुंचाने के लिए अब रेडियो का इस्तेमाल करने का निर्णय किया? देखिए बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य के दूरस्थ मतलब दूर किसी जो है आपके बात कर सकते हैं कि रूरल एरिया में जो लोग बसे हुए हैं, रूरल एरिया क्षेत्रों में, ठीक है, तो उन बच्चों तक शिक्षा पहुंचाने के लिए अब रेडियो का इस्तेमाल करने का निर्णय निर्णय लिया गया है किस राज्य सरकार द्वारा। तो किस राज्य सरकार द्वारा ये निर्णय निर्णय लिया गया है? उड़ीसा राज्य सरकार द्वारा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट है, याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच वर्ष 1960 में लागू की गई सिंधु जल संधि, देख लीजिए ये कब लागू किया गया था? इंडस वाटर ट्रीटी आप लोग कई बार पढ़ चुके होंगे, जो कि वर्ष 1960 में लागू किया गया था। तो पूछ रहा कि किस जो है दो देशों के बीच में ये लागू किया गया था जिसको अब 60 वर्ष पूरे हो चुके हैं। तो भारत और किस वर्ष किस देश के बीच में ये लागू किया गया था जिसको अब साठ वर्ष पूरे हो चुके हैं इंडस वाटर ट्रीटी को, किस देश के बीच में ये लागू किया गया था? पाकिस्तान एवं इंडिया के बीच में 1960 में लागू किया गया था सिंधु जल संधि, ठीक है, याद कर लीजिएगा, अब टोटल 60 वर्ष हो चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संयुक्त अरब अमीरात यूएई में निम्न में से किस देश को तिरानवे हजार आठ सौ पंचानवे कार कार्बाइन राइफल की आपूर्ति करेगा? देखिए बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। क्या है, संयुक्त अरब अमीरात जो है निम्न में से किस देश को, देख लीजिए यूएई करेगा, किस देश को पूछ रहा है, किस देश को करेगा? तिरानवे हजार आठ सौ पंचानवे कार्बाइन राइफल की आपूर्ति करेगा, किस देश को करेगा, किस देश को किया जाएगा? भारत को, ठीक है। तो यूएई द्वारा जो है टोटल तिरानवे हजार आठ सौ पंचानवे कार्बाइन जो है राइफल की आपूर्ति की जाएगी भारत को, ठीक है, याद कर लीजिएगा। क्या नाम है राइफल का? कार्बाइन राइफल। कितने टोटल होंगे? तिरानवे हजार आठ सौ पंचानवे। कौन करेगा? यूएई। किसे करेगा? भारत को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दुनिया के सबसे ऊंची, ये देखिए हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ठीक है। तो दुनिया के सबसे ऊंची पर्वत माउंट एवरेस्ट की शिखर पर ऑक्सीजन सिलेंडर के बिना दस बार चढ़ने वाले नेपाल के किस प्रसिद्ध पर्वतारोही का हाल ही में निधन हो गया? बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो दुनिया के सबसे ऊंची चोटी पर्वत जो है माउंट एवरेस्ट के शिखर पर बिना ऑक्सीजन के जो है सिलेंडर के दस बार चढ़ने वाले नेपाली के जो है किस नेपाली प्रसिद्ध पर्वतारोही का जो है निधन हो गया हाल ही में? क्या नाम था उनका? वह आपके अंगरीता शेरपा। क्या नाम है? अंगरीता शेरपा, ठीक है, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा जो है बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ठीक है, आईएमएफ जिसको हम लोग बोलते हैं, तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्यकारी निदेशक का सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्यकारी निदेशक का सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? कौन है वो? सीमांचल दास। क्या नाम है? सीमांचल दास, याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रा के पूर्व प्रमुख अनिल धस्माना को कितने साल के लिए राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन N R N T R O, ठीक, देख लीजिए क्या दिया है, रा के पूर्व प्रमुख, ठीक है, अनिल धनसाना को कितने साल के लिए राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन जिसको हम लोग बोलते हैं एन टी आर ओ, ठीक है, का नया अध्यक्ष चुना गया है। तो रा के पूर्व प्रमुख अनिल धस्माना को कितने वर्ष के लिए जो है राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन का नया अध्यक्ष चुना गया है? कितने साल के लिए? टोटल टोटल दो साल के लिए, ठीक है, कितने साल के लिए? दो साल के लिए, याद कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, ये सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूँ, ठीक है। हो सकता है आप लोगों ने इसका आंसर ना बताया हो, मैं लास्ट में ये पूछा था, लेकिन आज मैं आपको इसका आंसर भी बता दूंगा। वैसे आप भी प्रयास जरूर कीजिएगा क्योंकि हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। क्वेश्चन देख लीजिए, भारतीय नौसेना के इतिहास में पहली बार किस दो महिला अफसरों को युद्धपोत पर तैनात किया जाएगा? कौन है वो? Option number A sub lieutenant Kumudini Tyagi और sub lieutenant Riti Singh. Option number B sub lieutenant Priyanka Tyagi और sub lieutenant Kriti Singh. Option number C sub lieutenant Komal Sachdeva और option number C sub lieutenant Rupa Tyagi. Option number D है सब लेफ्टिनेंट मोहनी सिंह और सब लेफ्टिनेंट अमृता त्यागी। तो कौन सा ऑप्शन सही है? भारतीय नौसेना के इतिहास में पहली बार किस दो महिला अफसरों को युद्धपोत पर तैनात किया जाएगा? उन दोनों लोगों का क्या नाम है? तो उन दोनों लोगों का नाम है सब लेफ्टिनेंट कुमुदिनी त्यागी और सब लेफ्टिनेंट रीति सिंह, ठीक है। याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट है। बाकी आज के वीडियो में बस इतना ही। आज जो है हमारे Current Affairs का ये क्लास समाप्त हो चुका है। आज के बाद Current Affairs की क्लास नहीं आएगी। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Current Affairs की जगह हम लोग जो है जनरल साइंस का क्लास चलाएंगे या फिर प्रैक्टिस सेट चलेगा आपका एयरफोर्स का। बाकी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जो मैंने अनअकैडमी के प्लस सब्सक्रिप्शन कोर्सेज के बारे में बात किया था उसके बारे में आपको पूरा डिटेल बता देता हूँ। यदि आप अफोर्ड कर सकते हैं तो जरूर लीजिएगा, वहाँ से आपकी तैयारी और बेहतर हो जाएगी एयरफोर्स की। चलिए देख लेते हैं।
तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि अनअकैडमी पे प्लस कोर्सेज में पेड प्रैक्टिस सेट कोर्स शुरू हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, ये पेड प्रैक्टिस सेट कोर्स जो है एयरफोर्स और नेवी के लिए शुरू किया गया है। तो जिनका भी एयरफोर्स का एग्जाम नवंबर के फर्स्ट वीक में होने वाला है वो इन पेड सब्सक्रिप्शन कोर्सेज को ले सकते हैं और अनअकैडमी के प्लस कोर्स का फ़ायदा उठा करके अपनी एग्जाम तैयारी को और भी बेहतर बना सकते हैं। और आपको पता ही है कि यहाँ पे अनअकैडमी पे प्लस कोर्सेज में जो है फिजिक्स के रामस्वरूप ज्ञानी सर जैसे टीचर हैं और साथ में जो है मैथमेटिक्स के आपके मयंक अग्रवाल जैसे टीचर भी मौजूद हैं। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो दिया हुआ है सब्सक्रिप्शन के जो है कॉस्ट दिए हुए हैं कोर्सेज के सब्सक्रिप्शन के। अगर आप एक महीने का लेते हैं तो सोलह सौ रुपये पड़ेगा, तीन महीने का लेते हैं तो मात्र तेरह सौ तैंतीस रुपये पर मंथ पड़ेगा, यानी चार हज़ार में जो है आपको टोटल तीन महीने का मिल जाएगा। वहीं बात कर लें छः महीने का, यदि आप लेते हैं तो एक हज़ार सड़सठ रुपये जो है पर मंथ पड़ेगा, जो कि टोटल जो है छः हज़ार चार सौ के लगभग जो है छः महीने का आपको मिल जाएगा। और साथ में यदि जो है यहाँ पे हमारा एक कूपन कोड है Standup Classes, यदि आप यूज करते हैं तो इन तीनों कोर्सेज में, तीनों क्या ये जो आपके पांच कोर्सेज दिख रहे हैं, पांचों कोर्सेज में आपको जो है दस दस परसेंट का जो है छूट मिल जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैंने जो है सिलेक्ट कर लिया, चलिए छः महीने का जो है कोई एक जो है सब्सक्रिप्शन कोर्स मैं सेलेक्ट करता हूँ और इसे कंटिन्यू कर देता हूँ। इसे मैं आपको नेवी और एयरफोर्स और एनडीए तीनों के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, जो है इंटर रेफरल कोड यहाँ पे अप्लाई करने के लिए दे रहा है। तो टोटल कॉस्ट मुझे कितना पड़ रहा है, छः हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है। तो यहाँ पे मैं रेफरल कोड यूज कर लेता हूँ, Standup Classes मुझे यूज करना है। ये देखिए मैंने Standup Classes यूज कर लिया, ठीक है। और जैसे ही मैं अप्लाई करता हूँ आप देख सकते हैं रेफरल कोड अप्लाई हो चुका है और 10% की यहाँ पे मुझे छूट मिल चुकी है। ये सिर्फ पाँच हज़ार सात सौ साठ रुपये का ये कोर्स मुझे पड़ेगा। सो, जिनका भी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा है और जो अपनी तैयारी बेहतर करना चाहते हैं वो यहाँ से जो है इस सब्सक्रिप्शन कोर्सेज को जो है ले सकते हैं प्रोसीड टू पेमेंट करके। सो, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।